Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग human anatomy and physiology का चैप्टर नंबर सिक्स का लेक्चर नंबर टू, और ये लेक्चर इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है ना। छोटा चैप्टर था, ज्यादा बड़ा चैप्टर नहीं था इसके अंदर। यहां पर हम लोग spleen एंड लिम्फ नोड ये क्या चीज होती है, ठीक है ना, और इनके स्पेशली स्ट्रक्चर और फंक्शन जो कि हमारे कोर्स में मेंशन है उसके ऊपर फोकस करेंगे, ठीक है ना। तो उम्मीद कर रहा हूं इसका जो पहला पार्ट है lymphatic system को अच्छे से समझ लिया होगा। एडेप्टिव इम्यून सिस्टम ही हमारा lymphatic system होता है, ठीक है ना। उसको अच्छे से पढ़ लें तभी इस लेक्चर पे आए, अन्यथा दिक्कत हो जाएगी। चलो देखते हैं इसमें हमारे पास यहां पर क्या चीजें अवेलेबल है। तो क्या कह रहा है, लिम्फेटिक ऑर्गन टिश्यू। तो पहले हमको spleen और लिम्फ नोड को समझने के लिए यह समझना पड़ेगा ये है क्या आखिरकार। lymphatic system में जो lymphatic system था उसमें ये क्या चीजें हैं। तो कह रहा है the widely distributed lymphatic organ, जो हमारा lymphatic system है उसके अंदर ऑर्गन्स भी होंगे, ठीक है, टिश्यूज भी होंगे, are classified into two groups based on their function. तो lymphatic system के अंदर जो उसके ऑर्गन पाए जाते हैं जिनसे मिल करके लिम्फेटिक पूरा सिस्टम बनता है, उसके ऑर्गन्स और टिश्यूज को दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है। पहला है प्राइमरी लिम्फेटिक ऑर्गन, है ना, प्राइमरी। तो प्राइमरी का काम क्या है, they are the sites where stem cells, stem cells पता है ना, जो अनडिफरेंशिएटेड सेल्स होती हैं, ठीक है, जो कि आगे जाकर के डिवाइड होकर के किसी का भी रूप ले सकती हैं। तो stem cells divide and become immunocompetent, मतलब डिवाइड होकर के वो बिल्कुल इम्यूनोकॉम्पिटेंट एक इम्यून सेल बन जाती हैं, बी सेल टी सेल्स, ठीक है ना, that is capable of mounting an immune response. अब जो इम्यूनोकॉम्पिटेंट सेल बन गए हैं उनके अंदर क्षमता होती है, कैपेबल होते हैं कि वो इम्यून रिस्पॉन्स दे सके। तो लिम्फेटिक ऑर्गन या प्राइमरी लिम्फेटिक ऑर्गन वो जगह है जहां पर स्टेम सेल डिवाइड होकर के इम्यून सेल में बदल जाते हैं, या फिर हम यूं कह सकते हैं कि हमारे बी सेल्स और टी सेल्स की पैदाइश यहां पर होती है। जिन जगहों पर बी सेल और टी सेल पैदा होते हैं उनको हम लोग प्राइमरी लिम्फेटिक ऑर्गन कहते हैं। क्लियर है बातें? ठीक है। The primary lymphatic organ are the red bone marrow. कौन कौन से हैं, कहां कहां पे होते हैं? रेड बोन मैरो हो गया। रेड बोन मैरो कहां कहां पाया जाएगा? फ्लैट बोन में पाया जाएगा, ये हम जान चुके हैं बोन वाले चैप्टर में। एपिफाइसिस ऑफ लॉन्ग बोन में पाया जाता है, ठीक है, एंड द थाइमस। तो प्राइमरी लिम्फेटिक ऑर्गन कौन कौन है? रेड बोन मैरो और थाइमस, याद रखना, ठीक है ना। थाइमस ग्लैंड जो एक चौदह पंद्रह साल के बाद जाके गायब भी हो जाती है।
Pluripotent stem cells, pluripotent मतलब जिसके अंदर क्षमता होती है, in red bone marrow give rise to mature. अब जो प्लूरिपोटेंट है जिसके अंदर क्षमता है आगे जाके डिवाइड होने की, वो गिव राइज देता है एक mature immuno competent B cells and pre T cells. T cell अभी भी जाके मैच्योर नहीं हुआ, एक सेल दूसरा देता है, बी सेल पूरा मैच्योर होगा बोन मैरो में जाकर के, प्री टी सेल्स। अब जो प्री टी सेल्स होते हैं, the pre T cells in turn migrate to thymus. ये जो प्री टी सेल्स होते हैं ये चले जाते हैं थाइमस के पास और वहाँ जाकर के फिर क्या होंगे, मैच्योर होते हैं, इसीलिए इनको थाइमस में जाके ये मैच्योर होते हैं, इसीलिए इनको टी सेल्स कहा जाता है। Where they become immunocompetent T cells. तो यहाँ तक बात समझ में आई। हम लोग बात कर रहे हैं लिम्फेटिक ऑर्गन और टिश्यूज की, जो कि दो पार्ट में डिवाइड हो रखे हैं, प्राइमरी में और सेकेंडरी में। lymphatic system के पास जो ऑर्गन्स हैं, ठीक है। अब सेकेंडरी लिम्फेटिक, उसकी बात कर लें अगर हम लोग, प्राइमरी कौन सी जगह है जहाँ पर हमारे बी सेल्स और टी सेल्स बनते हैं, ठीक। They are the site where most immune response occur. ये वो जगह है जहाँ पे युद्ध होंगे, इम्यून सेल्स लड़ेगा, भिड़ेगा, मारेगा, है ना, बैक्टीरिया वायरस को, ठीक है। तो ये वो जगह है जहाँ पे इम्यून रिस्पॉन्स होगा, लड़ाई लड़ाई वड़ाई होगी जहाँ पे, ठीक है ना, पैथोजन के साथ। They include कहां कहां पर लड़ाइयां होती हैं, कहां कहां पर इम्यून सेल्स, बी सेल्स और टी सेल्स अटैक करते हैं बैक्टीरिया पर, उनको मारते हैं, एक लिम्फ नोड में, spleen में, लिम्फेटिक नोड्यूल्स में, ठीक है ना। तो लिम्फ नोड और spleen एक तरह से समझ लो कि रणभूमि है, एक कुरुक्षेत्र है, ठीक है ना, युद्ध का मैदान है जहाँ पर हमारे सैनिक बी सेल और टी सेल से खड़े हुए हैं। कोई अगर आता है एंटीजन या पैथोजन तो उससे जाकर के ये लड़ाइयां शुरू कर देते हैं। तो वो जगह है जहाँ पर इम्यून रिस्पॉन्स होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, secondary lymphoid organ. The thymus, lymph node and spleen are considered as organ. Thymus, spleen node, lymph node और spleen को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑर्गन बोलते हैं, because each is surrounded by a connective tissue capsule. ये तीन को तो ऑर्गन बोल देते हैं क्योंकि इनके आसपास एक कवरिंग होती है कनेक्टिव टिश्यू की, बट जो लिम्फेटिक नोड्यूल्स हैं in contrast are not considered organ because they lack capsule, क्योंकि उसके पास कैप्सूल नहीं होता। तो फिलहाल हमें ध्यान रखना है सेकेंडरी ऑर्गन में मेन मेन कौन है, लिम्फ नोड, spleen और लिम्फेटिक नोड्यूल्स। अब हमको कोर्स में हमारे क्या पढ़ना है, लिम्फ नोड और spleen, ये हमारे दो कोर्स में है जिनकी डिटेलिंग यानी कि स्ट्रक्चर और फंक्शन को हमें समझना है। क्लियर है बातें, आप समझ में आया spleen और लिम्फ नोड कौन क्या चीजें हैं, ठीक है। spleen की बात कर लें तो spleen कुछ हमारे पास ऐसा होता है, ये कुछ इस टाइप से, ये पेट का हिस्सा होता है हमारा, ये यहीं पे किडनी है, किडनी के यहाँ पे इस तरह से थोड़ा पीछे से यहाँ पाया जाता है ये, ठीक है ना, इस टाइप से रहता है। तो इसको ऐसे उल्टा करके दिखाया हुआ है, ठीक है। तो शेप की बात करें तो इसके तीन बॉर्डर होते हैं, एक, दो और तीन, तीन बॉर्डर हो गए इसके, दो एंड्स और दो सरफेस, ठीक है ना। ये दो एंड है और दो सरफेस है, एक इधर आ गया और एक पीछे की तरफ आ गया। एंड की बात करें तो लेटरल एंड ब्रॉड होता है, ठीक है ना, ये लेटरल एंड है इसके पास, ये ब्रॉड है, and the medial end broad, चौड़ा वाला, ये टैपरिंग होता है। तो मीडियल एंड होगा इसका, हम्म, यहाँ पर यहाँ देखा रखा ज्यादा बेटर, उसमें समझ में नहीं आ रहा है, इसको तो ऐसे समझते हैं। <coughs> जो एंड होता है, अच्छा लेटरल एंड्स, ये लेटरल एंड है, ये थोड़ा ब्रॉड है, देख रहे हैं चौड़ा चौड़ा सा है, और जो मीडियल एंड होंगे ये थोड़े से क्या है, कुन्ने निकले हुए रहते हैं इसके, ठीक है। ओके, बॉर्डर की बात करें तो तीन बॉर्डर हैं, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा। तो बॉर्डर की बात करते हैं अगर हम लोग, upper anterior border sharp and notch, ये जो अपर वाला है शार्प मतलब ऐसे ट्रायंगल शेप में रहेगा, थोड़ा सा एकदम कुन्ना नुकीला टाइप का रहेगा, तो इसीलिए शार्प लिखा हुआ, और नॉच इसके अंदर ऐसे गड्ढे से रहते हैं। लोअर पोस्टीरियर ब्रॉड, ये नीचे वाले होते हैं, इनमें जो कुन्ने रहते हैं वो थोड़े से चपटे टाइप में रहेंगे, कुन्ना जो रहेगा एकदम इस तरह से थोड़ा चौड़ाई में रहेगा, तो इसीलिए इसे ब्रॉड कहा गया है। और इंटरमीडिएट जो बॉर्डर होता है ये वाला, ये थिक इनकम्प्लीट, पूरा कंप्लीट बॉर्डर टाइप दिखता भी नहीं है। Extend from the medial end till the hilum, यहां से लेकर के हाइलम, हाइलम क्या होता है, ये वाला हाइलम पार्ट है जहां पे हमारी आर्टरीज वगैरह ये घुस रही है इस वाले पार्ट में, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हाइलम बोलते हैं, ठीक है। तो इसके शेप के बारे में बात आ गई यहाँ पे थोड़ी सी, एंड्स बॉर्डर आ गए इसके, तीन बॉर्डर हैं, दो एंड्स हैं इसके। ओके, नेक्स्ट आते हैं हम लोग अब इसके बारे में थोड़ी सी बातें पढ़ते हैं, क्या बोल रहा है। The spleen is purple, कैसा होता है, पर्पल फिस्ट साइज, एक मुट्ठी, फिस्ट मतलब मुट्ठी के शेप में रहता है organ. It is wrapped by fibroelastic capsule, इसके ऊपर जो कवरिंग रहती है वो एक इलास्टिक और फाइबर की बनी हुई, उसको हम कैप्सूल बोल देते हैं, which allows the spleen to significantly increase its size. अब ये फाइबर भी है और इलास्टिक भी है, तो इससे क्या है, spleen का साइज बढ़ने में जब जरूरत पड़ती है तो हेल्प मिल जाती है। तो ये significantly increase its size when necessary, जब जरूरत है spleen को अपना साइज बढ़ाने के लिए तो ये फाइबर इलास्टिक कवरिंग उसको साइज बढ़ने में इजीली हेल्प करती है। The spleen is an intraperitoneal organ. Intraperitoneal मतलब जो पेरिटोनियल वाला पार्ट है इसके बीचा बीच में पाया जाता है ये, ठीक है। So all of its surface are covered with visceral peritoneum. तो इसके सारे सरफेस है ना, जब तुम लोग गौर से देखोगे तो सरफेसेस है ना इसके, देखो यहाँ से पिचका हुआ, यहाँ से पिचका हुआ, ऐसे पिचका पिचका से नजर आता है, क्योंकि एक तरफ किडनी इसको दबा के रखती है, एक तरफ स्टमक दबा के रखता है, तो इसमें ऐसे शेप से दबाव से पड़ने की वजह से इसमें शेप से आ जाते हैं, ठीक है ना। Okay, so all of its surface are covered with visceral peritoneum, जो विजरल जो हमारे विजरा के अंदर पाए जाते हैं उनसे चारों तरफ से कवर रहता है। Only the hilum of the spleen, the side through which the splenic artery and vein pass, is peritoneum free, ठीक है ना। केवल जो ये आर्टरी जो इसका हाइलम वाला पार्ट होता है जहां से आर्टरीज निकलती हैं, अब कौन सी निकल रही है, spleen की आर्टरी निकल रही है, तो नाम क्या पड़ा, स्प्लेनिक आर्टरी या स्प्लेनिक वीन, ठीक है ना। केवल ये वाला पार्ट होता है जो पेरिटोनियम फ्री होता है, ठीक है, चारों तरफ से मतलब <coughs> जो पेरिटोनियम होती है वहां से कवरिंग नहीं रहती है इसकी। अब बात करते हैं तो हो गया इसका आउटर वाली बातें, अब थोड़ा इंटरनल आ जाए, इसके अंदर की बातें। कह रहा है न्यूमरस सेप्टा है ना, microscopic anatomy, numerous septa, septa मतलब होता है एक तरह से पार्टीशन, सेप्टा मतलब क्या हो जाएगा, partition. Numerous septa called trabeculae extend from the dense irregular fibroelastic connective tissue of the capsule into the parenchyma of the spleen, uh, spleen. तो कह रहा है सेप्टा, बहुत सारे पार्टीशन जो होते हैं, अब देखो यहाँ थोड़ा दिखाता हूं मैं, ये मेरे पास क्या है कैप्सूल, देखो यहाँ पे देखते हैं हम लोग, ये देखो ये spleen का, ये spleen यहाँ लोकेट हो रखा है, ठीक है ना, फिर इस तरह दिखा रखा है, ये इसका हाइलम वाला पार्ट है, ठीक है, और ये इसका बाहर वाला पार्ट है। नॉर्मल है, जब बढ़ जाता है जिसको हम बड़े हुए क्या बोलते हैं, स्प्लीनोमेगली, ये इस तरह से बड़ा हो गया। अब देखो क्या है, <coughs> जो हमारा कैप्सूल वाला पार्ट है इसकी ना, ये देखो जो कैप्सूल ये अंदर इस तरह से घुसा हुआ है, ये इसकी वजह से क्या हो गया, एक पार्टीशन क्रिएट हो गया है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रेबेकुलर कहते हैं, ठीक है। ये कैप्सूल, कैप्सूल का ही जो पार्ट है वैसे अंदर घुस गया, तो यहाँ पर क्या हो गया, देखो चैम्बर टाइप बन गया, कमरा टाइप बन गया, एक चैम्बर ये, एक चैम्बर ये। क्लियर है बातें? तो इस तरीके से क्या है ये ट्रेबेकुले, इसको क्या करते हैं, पार्टीशन कर देते हैं, पार्ट कर देते हैं इसको। बात समझ में आई? ठीक है। अच्छा, अंदर का जितना भी पार्ट है ये, अंदर का ये जितना भी पार्ट है ये, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पैरेन्काइमा कहते हैं। क्या कहते हैं, पैरेन्काइमा। अब इस पैरेन्काइमा वाले पार्ट में एक रेड वाला पार्ट है, इसको हम रेड पल्प कहते हैं, और एक ये व्हाइट वाला पार्ट है, इसको हम लोग व्हाइट पल्प कहते हैं। इस व्हाइट वाले को क्या कहते हैं हम लोग, व्हाइट पल्प कहते हैं, ठीक है ना। जो पैरेन्काइमा मतलब इसके जो अंदरूनी वाला पार्ट है उसको पैरेन्काइमा कहा जाएगा। उस पैरेन्काइमा के दो हिस्से हैं, एक लाल एक सफेद। तो रेड वाला रेड पल्प है, सफेद वाला व्हाइट पल्प है। अब व्हाइट वाला जो पल्प होता है यही मेन लिम्फॉइड वाला पार्ट होता है, रेड वाले में हमारा ब्लड वाला पार्ट रहता है। आओ देखते हैं इसको। तो क्या कह रहा है ये, ठीक है, capsule into the parenchyma of the spleen, ठीक है ना, जो कनेक्टिव टिश्यू होता हुआ अंदर पैरेन्काइमा में चला गया वो। Both the capsule and trabeculae contain myoepithelial cells. जो उसका कैप्सूल है, ठीक है, ऊपर की जो कवरिंग थी, और जो ट्रेबेकुले, उनके अंदर एक खास तरह के सेल्स पाए जाते हैं जिसे मायोएपिथेलियल, मायो मतलब muscles, epithelial cells which have the ability, इनके पास एबिलिटी होती है कॉन्ट्रैक्ट करने की, सिकुड़ने की। As the spleen stores a significant amount of blood, spleen के अंदर काफी ज्यादा अमाउंट ब्लड जो है स्टोर होकर के रहता है, ठीक है, इमरजेंसी के लिए। The contraction of the myoepithelial cells, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे ये पंप कर देगा स्टोर ब्लड को इनटू the circulatory system, हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम में आ जाएगा जब इमरजेंसी होती है।
ठीक है, कब करेगा? When the body is in need, जब बॉडी को जरूरत है। For example during intense physical activity, हम लोग बहुत ज्यादा एक्टिविटी कर रहे हैं, रनिंग कर रहे हैं, तो हमको, अ, बॉडी को ब्लड की जरूरत होती है, तो ये श्रिंक करेंगे मायोएपिथेलियल सेल्स और बो-, अ, spleen का जितना भी ब्लड है वो बाहर निकल आता है। ठीक है, अ, और मैसिव हेमरेज, कोई हेमरेज हो जाए, ब्लीडिंग वगैरह हो रही हो उस केस में। The parenchyma of spleen is called pulp. जो पूरा पैरेन्काइमा वाला पार्ट था उसको हम लोग क्या बोलते हैं? पल्प कहते हैं। जो अंदर पूरा पार्ट है इसको पल्प कहते हैं। लाल पार्ट को रेड पल्प, सफेद पार्ट को व्हाइट पल्प। मैं लिख देता हूं, this is white pulp. Clear है? आगे आते हैं। Okay, based on the colour of the pulp, कह रहा है पल्प का कलर कैसा है उसके आधार पर, ठीक है, फ्रेश सेक्शन मतलब एक ताजे ताजे अगर spleen, एकदम ताजा मतलब ताजा पेड़ पे नहीं उगता है, एक डेड मतलब कोई डेड बॉडी है या एक इंसान जिसका ऑपरेशन हो रहा है, ठीक है ना, उसका अगर spleen हम देखें तो उसको जब हम पार्ट कट करके देखेंगे उस, उसको, तो उसके अंदर दो पार्ट दिखते हैं, व्हाइट और रेड पल्प, ठीक है ना, इसको हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। अब देखो व्हाइट पल्प की कहानी, व्हाइट पल्प क्या होता है, मार्क कर लेंगे इसको। Is the main lymphoid tissue, यही हमारे पास क्या है, मेन लिम्फॉइड टिश्यू है। लिम्फॉइड टिश्यू का मतलब क्या हो गया, यही वो है जो कि क्या करेगा, हमारा जो इम्यून सिस्टम प्रोवाइड कराने में हमको हेल्प करेगा, ठीक है ना। ये हमारे पास क्या हो गया, main lymphoid tissue of spleen. It is the accumulation of, ये होता क्या है, व्हाइट पल्प बना कैसे ये, ये एक्युमुलेशन ऑफ लिम्फोसाइट्स, जो लिम्फोसाइट्स होते हैं यानी कि बी सेल टी सेल्स होते हैं, वो एक्युमुलेट हो गए हैं, इकट्ठे हो गए हैं अराउंड द आर्टेरियल वेसल्स, यानी कि जो हमारी आर्टरीज हैं, ठीक है, ये देखो, ये जो ये आर्टरी है, ये इसी के आसपास ना लिम्फॉइड टिश्यू इकट्ठे हो गए हैं इस तरीके से, तो उसकी वजह से ये क्या हो गए हैं, व्हाइट पार्ट नजर आता है हमको, ठीक है। दिस एग्रीगेशन, एग्रीगेशन मतलब जो जमावड़ा हो गया, इनका जमा हो, इकट्ठे हो गए हैं of lymphocytes constitute the lymphoid tissue, इसी की वजह से ये क्या कहलाता है, लिम्फॉइड टिश्यू नोन एज, और इस लिम्फॉइड टिश्यू को जो अंदर ये हो गया है इसको हम कहते हैं पेरी आर्टेरियल लिम्फॉइड शीथ, यानी कि pulse, periarterial lymphoid sheath, and it is the first to react with microbe. और यही वो जगह है, अभी हम देखेंगे ब्लड वगैरह आता है, जहां पर सबसे पहले माइक्रोब्स के साथ इसकी भिड़ंत होती है, ठीक है ना। Microbes reach the spleen through the blood, blood, blood stream, ठीक है, मतलब हम देख रहे हैं ये आर्टरी है, यहां से जब ब्लड आता है तो यही वो जगह है, यहां पर जब ब्लड आता है, ब्लड के अंदर कोई एंटीजन या माइक्रोब्स वगैरह है तो यहीं पर युद्ध या लड़ाई हमारी छिड़ जाती है फिर, ठीक है। आगे आते हैं रेड पल्प की बात कर ले। The red pulp consist of venous sinuses, venous मतलब वीन्स, वीन्स, वीन्स है ना, आर्टरी और वीन, तो वीन वाला जो पार्ट होता है उसका बना हुआ होता है, filled with blood and cords, इसके अंदर भी ब्लड होता है और कॉर्ड रस्सीनुमा चीजें होती है जिसे हम, अ, कॉर्ड ऑफ बिलरोथ भी कहते हैं, ऑफ लिम्फेटिक सेल्स। इसमें भी क्या होते हैं, हम कह सकते हैं इस टाइप से, जैसे कि ये इस तरह से कॉर्ड्स टाइप देख रहे हो, ये ठीक है ना, एक रस्सी नुमा कॉर्ड्स ऑफ किसकी होती है, lymphatic cells such as lymphocytes and macrophages, इसके अंदर भी होती है, ठीक है, बट यहाँ पे पूरा इकट्ठा होता है तो ये व्हाइट दिखाई पड़ता है, वो व्हाइट नहीं दिखता। The central artery of pulse, अब इसकी जो सेंट्रल आर्टरी है ये, ठीक है, continues from the white pulp, ये व्हाइट पल्प से होती हुई and enter the red pulp, ये आगे जाकर के जैसे यहां से निकल रही है, आगे जाकर के कहां चली जाती है, रेड पल्प में चली जाती है। एज अ कैपिलरी, कैपिलरी का रूप ले लेगी आगे जाकर के। कैपिलरी पता है ना, समझा चुका हूं लास्ट लेक्चर में। These capillaries empty into the splenic cord. अब देखो ये जो कैपिलरी है खाली हो जाती है स्प्लेनिक कॉर्ड में, यानी कि जो ब्लड लेके आई उसने सारा ब्लड वहां पे उड़ेल दिया। Where macrophages phagocytes old and damaged erythrocyte, जब मैक्रोफेज होते हैं वो जितना भी ओल्ड और डैमेज एरिथ्रोसाइट होता है उसको खा लेते हैं। From there blood diffuses into the splenic sinuses, और यहां पे जो स्प्लेनिक साइनसेस हैं उसके अंदर डिफ्यूज हो जाते हैं, thus returning to venous circulation. अब देखो यहां पर क्या है, इसको हम ऐसे समझते हैं। हम्म, हुआ क्या ये सिस्टम समझने के लिए, जैसे मान लो ये हमारे पास क्या है, spleen है, ठीक है ना। spleen के बाद यहां पे ये आई हमारे पास क्या, आर्टरी, और ये आगे जाकर के पतली हो गई, ठीक है ना। आगे जाकर के जो स्प्लेनिक साइनसेस थी, ये मान लेते हैं हमारे पास क्या है, स्प्लेनिक साइनसेस, ठीक है, ये क्या है, spleen. यहां पर आकर के हमारा सारा जो ब्लड था, ब्लड को मैं लाल ले लूं, अरे ठीक है, जो ब्लड था ये आकर के इसके अंदर आकर के यहां सारा ब्लड ये आ गया, ठीक है ना। ये ब्लड आने के बाद फिर क्या हुआ, आगे यहां पर आगे आकर के आगे मेरे पास था यहां पर एक दूसरा वीनस वीनस साइनसेस, ये आकर के यहां से इसको कलेक्ट कर लेंगी, ठीक है। यानी कि ये वाला जो पार्ट था यहां पे सारा ब्लड था, यहां पर इस वाले से जो स्प्लेनिक spleen की साइनसेस है, यानी कि spleen की एक तरह से कह लो कैविटी होती है, उन कैविटी में आके ब्लड चला गया उन कैविटीज में, वहां पर मैक्रोफेजेस और व्हाइट ब्लड सेल सारी चीजें मौजूद है, ब्लड के साथ इंटरेक्ट करती हैं, वो कोई माइक्रोब्स वगैरह होती है उसको खा पी के खत्म करती हैं, व्हाइट ब्लड सेल जो मर गए हैं या मरने के कगार पे उनको हटा के अलग कर देती हैं, बाकी सारा ब्लड बाकी सारा ब्लड फिर यहां से आगे चला जाता है। एक समझने के लिए प्रोसेस बता रहा हूं मैं ये, और काफी कॉम्प्लिकेटेड होती है, डिटेल चले जाएंगे तो सिर्फ इतना समझो कि यहाँ पे आके उड़ेला, यहाँ पे सारा उसने रिएक्शन किया, यहाँ पे जितना भी व्हाइट ब्लड सेल था, डब्ल्यूबीसी था, हमारा लिम्फोसाइट था, उसने इस ब्लड के साथ इंटरेक्ट किया, ब्लड को फिल्टर किया, देखा कहां कहां पर कौन कौन माइक्रोब्स हैं, एंटीजेंस हैं, खा पी के अलग किया और फिर ये ब्लड को आगे पास कर दिया जाता है। बात समझ में आई? तो इस तरीके से हम देख सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या था, okay, the this capillary empty into the splenic cord. तो ये अपने पास क्या है यहां पर, स्प्लेनिक कॉर्ड है, this is the splenic cord. ये क्या है अपने पास, स्प्लीनिक कॉर्ड, ठीक है ना, यहां पे एम्प्टी होता है, ठीक है। इस स्प्लेनिक कॉर्ड में एम्प्टी होने के बाद मैक्रोफेजेस और फैगोसाइट करते हैं ओल्ड और डैमेज एरिथ्रोसाइट को। फ्रॉम देयर यहां से ब्लड डिफ्यूज करता है इनटू स्प्लेनिक साइनस, फिर यहां से स्प्लेनिक साइनस में जाता है, thus returning to venous circulation. बात समझ में आई किस तरह ब्लड फिल्टर हो रहा है यहां पर, फिल्टर इन द सेंस किस तरीके से इसके अंदर का वेस्ट मटेरियल और पैथोजन वगैरह को साफ किया जा रहा है। आगे आते हैं, ठीक है। तो जब डायग्राम बनाने को आएगा सिंपल सा spleen का, तो तुमको दो तीन चीजें बनानी है। spleen का स्ट्रक्चर बनाने को आता है एग्जाम में, कैप्सूल रिप्रेजेंट करोगे, ट्रेबिकुलर रिप्रेजेंट करोगे, रेड पल्प, व्हाइट पल्प, ठीक है ना, ये मार्जिनल जोन, मतलब ये कॉमन जो बता दिया मैंने, आर्टरी और वीन, ये चार पांच चीजें यहां पे आपको मेंशन करनी है। क्लियर है? आगे आते हैं, फंक्शन ऑफ spleen की बात कर ले अब, क्योंकि फंक्शन ऑफ spleen कहीं ना कहीं समझ में आ ही गया हुआ, हमने जो यहाँ पीछे पढ़ा वहां से फंक्शन ऑफ spleen हमको समझ में आ गया है। एक और चीज काम करता है extra medullary haemopoiesis if required, अगर जरूरत पड़ती है तो एक्स्ट्रा मेडुलरी, एक्स्ट्रा मेडुलरी मतलब ये बीच का पार्ट को मेडुला भी कहते हैं, एक्स्ट्रा मेडुलरी हीमोपोइसिस का काम भी ये करता है अगर जरूरत पड़ती है तो। हेमेटोपोइसिस जिसको हम पढ़ चुके हैं, हेमेटोपोइसिस क्या होती है, ठीक है, Facilitating an environment wherein erythrocytes rid themselves of solid waste material। एक ऐसा माहौल प्रोवाइड करवाता है जहां पर एरिथ्रोसाइट अपने आप को छुटकारा पाता है वेस्ट, सॉलिड वेस्ट से। इसको सिंपल लैंग्वेज में लिख सकते हो, रेड ब्लड सेल्स या जो हमारा ब्लड होता है फिल्टर या रिमूव इट्स वेस्ट here, यहां पे अपना वेस्ट को रिमूव कर देता है। Blood filter for foreign material and damage and senescent, senescent मतलब जो मर गए हैं ब्लड सेल, ब्लड फिल्टर हो जाता है, कोई फॉरेन पार्टिकल आ गया उसके अंदर वो चीज फिल्टर होकर हट जाएगी, कोई डैमेज सेल है वो हट जाएगा, कोई ब्लड सेल मर गया तो वो हट जाता है यहाँ पर, ठीक है ना। रेड ब्लड सेल की लाइफ 120 साल, अ, 120 दिन की होती है बस केवल। स्टोरेज साइट ये स्टोर करता है आयरन को, <coughs> एरिथ्रोसाइट आरबीसी को स्टोर करता है, हमें पता है इमरजेंसी में यही श्रिंक करेगा और एक्स्ट्रा ब्लड हमको प्रोवाइड करवाता है। प्लेटलेट्स, प्लाज्मा ब्लास्ट और प्लाज्मा सेल्स, इन सबको क्या करता है ये स्टोर करता है। Rapid release of antigen specific antibody, antibody तो काम करता ही है ये, तुरंत तुरंत एंटीबॉडी निकालेगा into the circulation produced by red pulp, red pulp plasma cell. Red pulp के अंदर प्लाज्मा सेल्स पाए जाते हैं, वो बहुत जल्दी से एंटीजन स्पेसिफिक कौन सा एंटीजन है उसको लेकर के खटाक से एंटीबॉडी बनाकर उसको मारने की कोशिश करते हैं। डिफेंस करते हैं against bacteria using iron metabolism by the macrophages, ठीक है, मैक्रोफेजेस के द्वारा। Storage site for B and T lymphocyte, B और टी लिम्फोसाइट को स्टोर करते हैं। देखा हम लोगों ने ये, क्योंकि ये सेकेंडरी लिम्फॉइड है, प्राइमरी वाले क्या करते हैं, बनाते हैं प्राइमरी ऑर्गन, और सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन अपने अंदर स्टोर करेंगे और जरूरत पड़ने पे लड़ाइयां लड़ेंगे। Development of B and T lymphocytes upon antigenic challenge, ठीक है, बी और टी लिम्फोसाइट डेवलप होते हैं अगर कोई एंटीजन चैलेंज करता आकर के।
इन फीटस, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं, है ना, हमारा जो आरबीसी और हीमोपोइटिस वाला चैप्टर था। फीटस के अंदर spleen is the site where haemopoiesis occur, ठीक है। फीटस के अंदर spleen क्या काम करता है, हेमेटोपोइसिस काम करता है। कब तक? Meaning that the spleen is the source of blood cell, है ना, ब्लड सेल का सोर्स होता है cell formation until the bone marrow, जब तक bone marrow become competent to take over that process, जब तक कि बोन मैरो ये काबिल नहीं हो जाता है, इस काबिल कि वो हेमेटोपोइसिस की प्रोसेस को अपना ले। तो जब बोन मैरो अपना लेता है उसके बाद यहां पर हेमेटोपोइसिस का काम खत्म हो जाता है spleen के पास, वो केवल अपना ये वाले सारे फंक्शन करता है फिर, ठीक है ना। ये वाला पार्ट तो हम लोगों ने जो अपना ब्लड वाला चैप्टर था उसमें ही पढ़ा था। क्लियर है बातें, बात समझ में आ रही है? तो जनरली देखा जाए तो lymphatic system में मेन फंक्शन क्या है, इम्यूनिटी का। तो इम्यूनिटी से बना करके भी फंक्शन लिख सकते हो। अब लिम्फ नोड की बात कर लें तो लिम्फ वेसल हमने देखे थे, ये डायग्राम मैंने यहां पे क्यों दिया है थोड़ा सा देख लेते हैं। इस डायग्राम को मेरे को पहले ही देना चाहिए था, बट कोई बात नहीं। यहां पे देखो, बात समझने की कोशिश करो, यहां जितने भी ये देख रहे हो तुम लोग, ये, ये जो हरा हरा देख रहे हो, ये सारे लिम्फ वेसल्स हैं। ये सारे के सारे क्या हैं, लिम्फ वेसल्स हैं ये, ठीक है ना, लिम्फ वेसल्स हैं ये। और जितने भी डॉट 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 बड़े बड़े देख रहे हो, ये lymph nodes हैं। क्या है ये? <coughs> lymph nodes, ठीक है। तो लिम्फ नोड को अगर गौर से देखें तो एक हमारी बगलें यानी कि आर्म पिट, इसे हम आर्म पिट कहते हैं। एक यहां पर यानी कि जो जांग वाला पार्ट होता है इसे हम ग्रोइन कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रोइन, आर्मपिट, और ये देख रहे हो यहां पर बहुत सारा है, ये नेक। ये तीन वो जगह है बहुत ज्यादा जहां पर, अ, ये लिम्फ नोड बहुत ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है ना। इसीलिए पूरा दिखाया है, पूरी बॉडी में हमारा क्या रहता है, लिम्फेटिक वेसल घूमते रहते हैं। लेकिन लिम्फ नोड कहां होंगे, क्योंकि लिम्फ नोड का ही मेन काम क्या है, फिल्टर करने का। spleen का काम अलग हो गया, दिमाग से उसको सेपरेट करो। अब, अब आते हैं यहां पर लिम्फ। अब चीज को दिमाग में रिवाइज कर लो फटाफट कि लिम्फ कैसे बना था, कैसे वो गया था उसके अंदर। अब जो लिम्फ है वो क्या होगा, अब लिम्फ फिल्टर होगा। क्या फिल्टर होगा अब? लिम्फ फिल्टर होगा। अब समझना बात को, लिम्फ को फिल्टर कौन करेगा? लिम्फ नोड करता है, ठीक है ना। यहां से लिम्फ आता है, अब इसको और डिटेल में देखेंगे हम लोग। ये पूरा स्ट्रक्चर है लिम्फ नोड का, ये कैप्सूल होता है इसके अंदर ऊपर, ठीक है ना। ये आर्टरीज है, ये वीन्स है, ये कोर्टेक्स, बाहर वाला पार्ट कोर्टेक्स, अंदर वाला पार्ट मेडुला, ठीक है ना। ये ब्लड वेसल्स गई हुई है। अब इसको और डिटेल में देखेंगे हम लोग। तो ये lymph nodes हैं बॉडी में लगभग हर जगह पाए जाते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा कहां पाए जाएंगे तो देख सकते हैं आर्मपिट, ग्रोइन वाला पार्ट जो जांघों के बीच में कट जैसे लगते हैं, और ये हमारे नेक में पाए जाते हैं। क्लियर है? Okay, what are lymph nodes? अब lymph nodes होते क्या हैं, इसको समझते हुए कवर अप करते हैं इसको हम लोग। कह रहा है lymph nodes are small bean shape. ये स्ट्रक्चर तुम्हारा वन मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान रखेंगे। Bean shape organ found in the lymphatic and adaptive immune system. उम्मीद कर रहा हूं lymphatic system और एडेप्टिव इम्यून सिस्टम अब दिमाग में सेट होगा, लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया है।
ठीक है ना। बीन शेप होता है और कहां पाए जाते हैं, लिम्फेटिक और एडेप्टिव इम्यून सिस्टम में पाए जाते हैं। They are clusters, झुंड होते हैं of lymphoid tissues, lymphoid tissues के झुंड होते हैं, ये क्लस्टर है ये। इनकैप्सुलेटेड, इनके ऊपर कवरिंग होती है, कैप्सुलेटेड होते हैं। इन कनेक्टिव टिश्यू, जैसे कि अपना spleen के ऊपर कवरिंग थी। Layers and associated with lymphatic vessels, और इसके अंदर बहुत सारे लिम्फेटिक वेसल्स भी होते हैं, ठीक है ना। आगे आते हैं लिम्फेटिक वेसल्स, समझ रहे हो, जो लिम्फ वाली जो नलियां होती हैं, वेसल्स होते हैं। The lymphatic system that is composed of lymphatic vessels and lymphatic organs functions to filter and drain the interstitial fluid. अब देखो क्या बोल रहा है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड, उम्मीद कर रहा हूं ये टर्म याद होगा। तो कह रहा है lymphatic system that composed of lymphatic vessel, ऐसे सिस्टम जिसके अंदर वेसल्स हो और ऑर्गन्स हो, वो क्या काम करता है, फिल्टर करता है और ड्रेन करता है, अपने अंदर से निकालता है इंटरस्टिशियल फ्लूइड को arising from the end stage capillary, जो कहां से अराइज हुए थे, कैपिलरी के अंत से, है ना, कैपिलरी से बना था ना हमारा इंटरस्टिशियल फ्लूइड, वहां से जो बना था ये। The lymph nodes are found at the convergence of major blood vessels, जहां जहां पे मेजर जो ब्लड वेसल्स है आकर के जुड़ती हैं, ठीक है ना। एक्चुअली कन्वर्जेंस कह लो इस तरीके से कि जहां पे ऐसे मान लो कि मान लो ये क्या है, ये बहुत सारी लिम्फ वेसल्स हैं, ठीक है, और आगे जाकर के यहां पे लिम्फ को वापस कहां, लिम्फ वापस कहां मिलता है हमारा, ब्लड में मिलता है, ब्लड कैपिलरी मिलता है वापस आकर के, पढ़ चुके हम लोग ये। अब लिम्फ को वापस ब्लड में आने से पहले हम लोग यहां पर क्या होता है, हमारी बॉडी ने सिस्टम बना दिया है कि तुम डायरेक्ट नहीं जाओगे ब्लड में, तुम पहले यहां पर फिल्टर होगे, पहले क्या हो जाओ, फिल्टर हो जाओ, क्योंकि तुम्हारे अंदर क्या है, डब्ल्यूबीसी पाए जाते हैं, तुमने बहुत सारा बैक्टीरिया वायरस मारा होगा, अगर तुम वापस से उसको ब्लड में डाल दोगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो ये फिल्टर करता है, यानी कि जो लिम्फ नोड है वो क्या करेगा, जितना भी लिम्फ आया है और लिम्फ के अंदर जितनी भी मारकाट मची, बैक्टीरिया फिल्टर वगैरह हुआ, ठीक है ना, spleen में भी हुआ था, ठीक है ना, हमने देखा, तो वो सब कुछ लिम्फ नोड क्या कर लेगा, छान देगा और सिर्फ ब्लड को वापस से ब्लड में डाल देगा। तो जहां पर ये मिलते हैं, लिम्फ वापस से ब्लड में जा रहा है, कन्वर्जेंस हो रहा है, ठीक है ना, वहां पर ये सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। तो कन्वर्जेंस हमारा नेक, आर्मपिट और वहां पे होता है करके, ठीक है, तो इसीलिए बोला हुआ है ये convergence of major blood vessel, जहां पे मेजर ब्लड वेसल का कन्वर्जेंस है वहां पर ये ज्यादा पाए जाते हैं, क्योंकि वहीं पर क्या है, लिम्फ को वापस से ब्लड के अंदर मिलना है। And, and any adult human has about 800 lymph nodes, एक अडल्ट के अंदर लगभग 800 लिम्फ नोड होते हैं। मोस्टली कंसंट्रेटेड इन ग्रोइन, कहां कहां पाए जाते हैं ज्यादातर, groin, armpit, neck and abdominal region, है ना। एब्डोमिनल रीजन हम देख सकते हैं, पेट वाला हिस्सा है जो, ये पेट वाला हिस्से में काफी ज्यादा पाए जाते हैं, तो ये पेट वाले हिस्से में भी काफी ज्यादा लिम्फ नोड पाए जाते हैं। आगे देखते हैं, the lymph node serve as the secondary lymphoid organ, है ना। सेकेंडरी पता है हमको क्या होते हैं, यहाँ पे फाइटिंग वगैरह होती है, स्टोर करते हैं बी और टी सेल्स को in the lymphatic system. They are the major site for lymphocyte such as B cells and T cells. अब सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन आते ही दिमाग में बात आ जानी चाहिए कि अच्छा सेकेंडरी है तो इसके अंदर बी सेल टी सेल्स होगा और ये लड़ाइयाँ लड़ेंगे यहाँ पर। They are important for proper functioning of immune system. ये जरूरी है किसके लिए, ताकि इम्यून सिस्टम प्रॉपर वर्क करता रहे। As they help in filtering foreign substance, क्योंकि ये मदद करते हैं जो भी फॉरेन पार्टिकल आ गया है ब्लड के अंदर, माइक्रोब्स वगैरह पैथोजन वगैरह, उसको फिल्टर करके अलग कर दे। एंड इवन कैंसरस सेल, और यहां तक कि जो कैंसरस सेल होते हैं उनको भी ये बाहर कर देता है। ठीक है, तो ये इसका एक फंक्शन में आ जाएगा कैंसर सेल का। अब स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो देखते हैं जरा। देखो स्ट्रक्चर में तुमको एक मोटी मोटी चार पांच चीजें इसकी बनानी है, अगर एग्जाम में आ जाता है, जैसे कि मान लो इस तरह से बना दोगे, ठीक है ना, तो ये प्रैक्टिस कर लेनी है क्योंकि मेरे को भी एग्जैक्टली याद नहीं है। और एक ये मेन निकाल दोगे यहाँ से, ठीक है, फिर यहाँ पर इस तरह से पार्टीशन दिखा दोगे। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से तीन चार चीजें हैं। बाहर क्या दिखाओगे, कैप्सूल, सबसे आउटसाइड में क्या है, कैप्सूल, ठीक है ना। उसके बाद इनकमिंग, ये हाँ ये दिखाओगे, ये क्या है, इस तरह से एफरेंट लिम्फ, यहां से लिम्फ इसके अंदर एंटर कर रहा है, लिम्फ इसके अंदर क्या कर रहा है, एंटर कर रहा है, ठीक है। फिर इधर से इधर चला जाता है और फिर यहां पे जो भी लिम्फ एंटर करता है फिल्टर विल्टर हो करके फिर वापस यहां से निकल करके चला जाता है कहां, अपने ब्लड में, ठीक है। तो फिर यहां से, तो इसको एफरेंट लिम्फ वेसल कहते हैं, इसको हम इफरेंट कहते हैं। तो मार्क कर लेंगे एक दो तीन। अब समझना, मेडुला जो बीच वाला पार्ट है, इसको जो बीच वाला पार्ट है ये इस तरह से मेडुला रहेगा। ये साइनस देख रहे हो, ये पतली ये नलियां सी दिख रही है, ये ये मेडुलरी साइनस होती है। भले एक बार को ना बताओ, ये ब्लैक ब्लैक जो पार्टीशन दे रहे हैं ट्रेबेकुले, spleen में भी था ये, ठीक है। देन सब कैप्सुलर साइनस, यानी कि कैप्सूल और कोर्टेक्स के बीच में जो ये वाला पार्ट देख रहे हो, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला जो पार्ट है, ये है सब कैप्सुलर, कैप्सूल के जस्ट बीच में, मतलब है ना, ये नीचे कोर्टेक्स वाला पार्ट स्टार्ट हो गया, इसके बीच में गैपिंग है, इसी गैपिंग को सब कैप्सुलर, ये जो गैपिंग है इसको क्या कहा गया है, सब कैप्सुलर, कैप्सूल के नीचे सब। इसको हटा दोगे, इसकी कोई जरूरत नहीं हमको, ठीक है। तो इस तरह से मेन मेन पार्ट दिखा करके इसका तुम डायग्राम अगर एग्जाम में आता है स्ट्रक्चर, क्योंकि मेंशन है हमारे सिलेबस में तो स्ट्रक्चर आने की संभावना है। बात समझ में आ रही है? इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर तुम लोग बनाओगे और इसको एक्सप्लेन करोगे।
और देखिए हम लोग और एक स्ट्रक्चर है हमारे पास, मैंने यहाँ लिया हुआ है जिससे कि तुम लोगों को चीजें समझने में थोड़ी सी आसानी रहे। देखो इसमें क्या है, ये लिम्फ आ रहा है, ये लिम्फ आ रहा है, ठीक है, ये इधर आ गया, ये इधर आ गया, ये देख रहे हो स्पेस सा दिख रहा है, ये ये एक पार्ट अलग है और ये स्पेस है, ये स्पेस है, ठीक है ना, ये स्पेस है, ये ये स्पेस, ठीक है। तो सबसे ऊपर क्या है, capsule, then reticular tissue, then trabecular. ये लंबे लंबे क्या चलेगा, ट्रेबेकुलर जो पार्टीशन देते हैं, यहां से ये आ रहा है लिम्फ। कोर्टेक्स वाला पार्ट की बात करें अगर हम लोग, तो देखो इस सब कैप्सुलर से लेकर के यहां से लेकर के यहां तक वाले पार्ट में क्या क्या आता है, sub capsular sinus, lymphatic nodule, germinal centre. Germinal centre क्या होता है, बीचा बीच में बनता है जब कोई पैथोजन वगैरह इसके अंदर आ जाता है, उसको दिखता है कि पैथोजन आ चुका है, तो यहां पर फटाफट क्या है, नए बी सेल्स और टी सेल्स को क्या करता है, प्रिपेयर करता है फटाफट, ताकि जो प्लाज्मा सेल्स होते हैं फटाफट बी सेल्स बनाता है, एंटीबॉडीज बनाता है, बहुत सारी एंटीबॉडीज बनाता है, जिससे कि फटाफट उनसे क्या कर सके, ये अटैक कर सके। Then cortical sinus, medulla चले गए बीच बीच में, ठीक है ना, यहां से लेके यहां तक, यानी कि हम समझ सकते हैं, अगर मैं एक पार्टीशन दे दूं यहां पर, तो ये जो पार्ट है इसका, ये वाला पार्ट एक तरह से मेडुला होता है, बाहर वाला पार्ट कोर्टेक्स होता है ना, किडनी वाले पार्ट नहीं पढ़ेंगे हम लोग, मेडुला कोर्टेक्स। मेडुलरी साइनस जो साइनस होता है मेडुलरी कोड, ठीक है। Then हमारे पास क्या है, एफरेंट लिम्फेटिक वेसल, यहां से लिम्फ अंदर जा रहा है, है ना, गोल पाइप है, और यहां से लिम्फ बाहर आ रहा है, आर्टरी एंड वीन्स है। क्लियर है? तो मोटी मोटी तीन चार चीजें तुमको यहां मेंशन करनी है कि क्या क्या इसके अंदर पाया जाता है इसके स्ट्रक्चर में, और ये डायग्राम एक मैंने सिर्फ इसलिए दिया है ताकि तुम लोग को बनाने में हेल्प हो, है ना। इस तरह से बना सकते हो, किडनी शेप का ही तो है ये, ठीक है, इस तरह से बना करके और ये पार्टीशन दे दोगे तो इससे क्या है, तुमको एक डायग्राम रिप्रेजेंट करना आसान हो जाएगा। तो ये ये मेन जो है तुम्हारा किसके लिए, डायग्राम को समझने के लिए कि एक डायग्राम अगर एग्जाम में आ जाए तो इस तरह से डायग्राम एक बना सकते हो। पढ़ना स्टार्ट करने अब इसके अंदर क्या क्या है आओ देखते हैं। तो क्या बोल रहा है, the lymph node is a kidney shape, है ना, किडनी शेप दिख ही रहा है, किडनी शेप होता है इसका, और ये याद रखेंगे। रेंजिंग इन साइज, साइज का अलग अलग हो सकता है, 0.1 सेंटीमीटर से लेकर के 2.5 सेंटीमीटर बॉडी में अलग अलग जगह पर अलग अलग साइज के पाए जाएंगे। एंड is encapsulated, इसके ऊपर कैप्सूल की कवरिंग होती है बाय ए फाइब्रस, ये इलास्टिक नहीं है, spleen के ऊपर क्या थी, इलास्टिक की कवरिंग भी थी, तो वो फाइब्रोइलास्टिक था, ये केवल फाइब्रस है। The organ is divided into two main region, organ दो मेन रीजन में डिवाइड हो रखा था, namely outer cortex and inner medulla, है ना, आउटर कोर्टेक्स और इनर वाला मेडुला होता है, ये रहा मेडुला वाला पार्ट, ठीक है। Hilum is the structure found on the concave side, है ना, कॉन्केव साइड जहां पे कर्व ऐसा होता है, ये कॉन्वेक्स, ये कॉन्केव पढ़ा होगा फिजिक्स में, तो हाइलम क्या है, ये वाला पार्ट है, ठीक है, कॉन्केव वाला, जिसके अंदर से ये आर्टरीज और वीन वगैरह क्या कर रही है, अंदर एंट्री मार रही है। Hilum is structure found on the concave face of the lymph node from where lymphatic vessels leave, जहां से, यहां पे फ्रॉम होना चाहिए, From where lymphatic vessel leave, जो लिम्फेटिक वेसल्स होती हैं वो लीव करती हैं, बाहर को निकलती हैं, एंड ब्लड वेसल्स एंटर, और ब्लड वेसल क्या करती है, एंटर करती है और लीव करती है, यानी कि आर्टरी एंटर करेगी, वीन्स लीव करेगी। जो, आ, लिम्फेटिक वेसल है, क्योंकि लिम्फ यहां से आया था तो यहां से फिर बाहर निकलता है अंदर फिल्टर होने के बाद। बात समझ में आ रही है? फास्ट तो नहीं हो रहा है, ठीक है। फास्ट लगे तो वीडियो पॉज कर देना, वापस तुरंत वापस बैक जाना और उसको वापस से समझना है, ठीक है ना। आगे आते हैं। अब इसके हम लोग क्या करेंगे, जो अलग-अलग पार्ट्स है उसके बारे में एक एक दो दो लाइन लिख करके इसका स्ट्रक्चर के, मान लो क्वेश्चन आता है स्ट्रक्चर एंड फंक्शन 5 नंबर में, तो स्ट्रक्चर के बारे में कुछ बातें लिखोगे तो स्ट्रक्चर में दो दो तीन तीन लाइनें यहाँ लिखनी है हमको। जैसे सबसे ऊपर क्या है, कैप्सूल है। Capsule of the lymph node is composed of dense irregular connective tissue. अब कनेक्टिव टिश्यूज के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, है ना। तो ये डेंस इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू होता है एंड कोलेजनस फाइबर का बना हुआ होता है। The capsule extend trabeculae, extend मतलब अंदर की तरफ भेजता है ट्रेबेकुले को। ट्रेबेकुले क्या होते हैं, rod like structure that anchors, anchor करते पकड़ते हैं the framework of an organ, पूरे ऑर्गन को जकड़ के रखेंगे ताकि वो मजबूत बना रहे, ठीक है। Into the lymph node, lymph node के अंदर रेडिएटिंग टुवर्ड्स the centre, है ना। ये ट्रेबेकुले क्या अंदर की तरफ जाते हुए दिखाई पड़ते हैं, जो सेंटर की तरफ रेडिएट, ऐसा लगेगा कि ऐसे, है ना, सेंटर की तरफ आते हुए, तो यह ऐसा radiating towards centre. The larger trabeculae are divided into fine bands, जो लार्ज होते हैं वो आगे जाकर के फाइन बैंड्स में और जाकर के आगे फाइन उसमें ब्रेक कर जाते हैं, ठीक है। Form a mesh like network, ये मैश लाइक जालनुमा नेटवर्क बन जाता है इन द सेंटर और medullary region of the lymph node. Centre में कह लो या जो मेडुलरी पार्ट है वहां पर एक जालनुमा क्या बना लेते हैं, ये नेटवर्क से बना लेते हैं। These spaces formed by the mesh contain the lymph node substance और एक्चुअल लिम्फॉइड टिश्यू। अब यहां पर जो ये मैश टाइप स्ट्रक्चर बन गया, इसके अंदर हमारे मेन लिम्फॉइड टिश्यू या सेल्स कह लो वो यहां रहेंगे और अपना काम करते हैं। कैप्सूल हो गया। देन सब कैप्सुलर साइनस, अब सबसे ऊपर कैप्सूल था, उसके अंदर ये बीच वाला पार्ट जो था मैंने बताया था साइनस, जो सब कैप्सुलर वाला था, है ना, ये वाला जो पार्ट था, ठीक है, ये जो पार्ट है अपना सब कैप्सुलर, सब कैप्सुलर साइनस है ना, ये वाला पार्ट। क्लियर है बात है, ठीक है। यहां पर क्या है, द स्पेस बिटवीन कैप्सूल, जो बाहर की बाउंड्री है, एंड द कोर्टेक्स, कोर्टेक्स जो अंदर वाला पार्ट था उसके बीच का जो स्पेस है वो क्या कहलाएगा, सब कैप्सुलर साइनस कहलाएगा, is known as subcapsular sinus. It is also known as lymph path, इसको हम लिम्फ पाथ या मार्जिनल साइनस या लिम्फ साइनस भी कहते हैं, that help in the transportation of lymphatic fluid. जो लिम्फ आया है, है ना, जो लिम्फ यहां से अंदर एंट्री किया है उसके ट्रांसपोर्टेशन, वो आएगा ना आगे, उसके ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है ये, ठीक है। It receive the afferent vessel, ये एफरेंट वेसल को रिसीव करता है, इसके अंदर खुलती है आकर के, goes on with the trabecular, और ट्रेबेकुलर के साथ चलता है फिर ये, है ना, ये ट्रेबेकुलर के साथ चल रहा है ये अंदर अंदर।
Trabecular sinus and connect with the medullary sinus, और अंदर जाकर के मेडुलरी साइनस में कनेक्ट हो जाता है। In the medullary, uh, medulla of the lymph node, the subcapsular sinus is present just below the capsule and consists of both reticular cells and fiber. Just capsule के नीचे होता है और इसके अंदर दोनों रेटिकुलर सेल्स और फाइबर भी होते हैं। जरूरी नहीं है कि सारी लाइनें लिखो, जितनी लाइनें जिसके बारे में याद रह जाए उतना लिखना है, ठीक है ना एग्जाम में। अब कोटेक्स वाले पार्ट में आते हैं। अब कोटेक्स यहां से अच्छा समझ में आता है हमको कि भैया कोटेक्स तो हमारा ये रहा, यहां से लेके यहां तक, ये एक दो तीन चार, इतना भी लिख दोगे कोटेक्स के अंदर ये सब चीजें, और ये डायग्राम अगर ऐसा बना दोगे तो भी कंप्लीट माना जाएगा ये, ठीक है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। कोटेक्स में क्या है, तो cortex is the outer layer of lymph node, सबसे आउटर लेयर होती है, that is present right below the subcapsular sinus. Just ये साइनस के नीचे ये वाला पार्ट जो है ये क्या कहलाएगा अपना, कोटेक्स कहलाएगा, ठीक है। The cortex is divided into outer cortex and inner cortex. इस कोटेक्स को भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, एक बाहरी आउटर और एक इनर। क्लियर है, ठीक है। The outer cortex also called B cell layer, क्योंकि वहां पे बहुत सारे बी सेल पाए जाते हैं। Consist of B cell arrange in follicle. B cell क्या, फॉलिकल, एक छोटे छोटे पाउचेस गोल गोल टाइप में अरेंज रहते हैं। The B cell develop a germinal centre when elicited by the antigen. B cell एक जर्मिनल सेंटर डेवलप कर लेते हैं क्योंकि वहां पे बहुत सारे उन्हें एंटीबॉडीज डेवलप करनी होती हैं। जब यहां पर क्या है, एंटीजन, उनको लगता है कि एंटीजन आ गया वहां पर। The paracortex paracortex, यानी कि कोर्टेक्स से जस्ट लगा हुआ part paracortex, consist of mainly T cells and hence also known as T cell layer, और इसीलिए हम इसको टी सेल लेयर भी कहते हैं। क्लियर है बातें? Then medulla पे आ जाए, ठीक है। मेडुला जो है हमारा, अब अंदर वाला पार्ट आ गया मेडुला, ठीक है। आगे आते हैं। The innermost layer of lymph node is the medulla. सबसे अंदर की जो लेयर होती है उसे मेडुला कहते हैं। That consist of medullary cord. वहां पर एक रस्सी नुमा धागा नुमा दिखाई पड़ेगी चीज जिसको मेडुलरी कॉर्ड कहते हैं, ठीक है। Medullary cord sinuses and large blood vessels पाई जाती है वहां पर। The antibody producing cells such as macrophages, जो एंटीबॉडी प्रोड्यूसिंग सेल्स होते हैं macrophages, plasma cells and B cells are found in the medullary cord, ठीक है ना। तो यहां पर हमको मेडुला में लिखना है तो सीधा डायरेक्ट लिख सकते हो कि यहाँ पर एंटीबॉडी प्रोड्यूसिंग सेल्स पाए जाते हैं जैसे कि मैक्रोफेजेस, प्लाज्मा सेल और बी सेल, इतना लिख के भी छोड़ सकते हो। बात समझ में आ गई, ठीक है। Cells of the lymph node, कौन कौन से सेल्स पाए जाते हैं हम सबको पता है, बी सेल्स और टी सेल्स पाए जाते हैं यहाँ पर। The outer cortex is mainly of B cells, हमको पता भी देखा हमने ऊपर, जो आउटर कोर्टेक्स है उसमें क्या पाए जाते हैं, बी सेल्स पाए जाते हैं। Arrange in follicle while the inner cortex या paracortex contain the T cells and dendritic cells. ये डेंड्राइटिक सेल्स क्या होते हैं, एक तरह के हेल्पिंग सेल्स होते हैं। कोई एंटीजन अगर आ गया है दाएं बाएं तो उसको पकड़ करके ले जाकर के बी सेल और टी सेल के सामने रख देगा कि लो भैया दुश्मन आ गया, मारो काटो इसे, ठीक है ना।
तो डेंड्राइटिक सेल एक तरह से हेल्पिंग का काम करते हैं। The medulla has fewer cells in comparison to the cortex. Medulla के पास कम सेल होते हैं कोर्टेक्स के कंपैरिजन में। It contain macrophages and plasma cells. यहां पर क्या है, मैक्रोफेजेस और प्लाज्मा सेल पाए जाते हैं। अब फ्लो ऑफ लिम्फ, लिम्फ किस तरह से लिम्फ नोड के अंदर फ्लो करता है, लिम्फ नोड के अंदर, ठीक है ना। The lymph enter the lymph node through the afferent lymphatic vessel. तो ये रहा, हम देख सकते हैं यहां पर ये एफरेंट लिम्फेटिक वेसल है, यहां से इसने एंटर किया, ठीक है। ऑन the convex side, ये कॉन्वेक्स साइड है, यहां से इसने एंटर किया, ठीक है। The lymph then flow into the space of subcapsular sinus and then continue into the sinus of the cortex, ठीक है ना। ये जो लिम्फ है इस साइनस से होता हुआ कोर्टेक्स और कोर्टेक्स से होता हुआ मेडुला तक चला जाता है, ठीक है। तो lymph then flows into the space of subcapsular sinus and then continuous, लगातार चलता रहता है into the sinus of the cortex. From the cortex, cortex से the lymph collect into the medullary sinus. Sinus मतलब एक पतली पतली नलिया टाइप की स्पेस होती है, नालियां समझ लो। The lymph then exits the lymph node from the hilum, ठीक है ना। फाइनली ये हाइलम होता है, हम्म। फिर फाइनली यहां से आता आता ये यहां से जाता है, और इसी बीच में जब ये यहां से यहां जाता है, इसी बीच में सारा फिल्टर ये हो जाता है, ठीक है ना। फाइनली इफरेंट लिम्फेटिक वेसल यहां से ये बाहर आ रहा है। Okay, on the concave side, वो कॉन्केव साइड होता है through the efferent lymphatic vessels. तो ये लिम्फ का सर्कुलेशन हो गया हमारे पास, कॉन्केव साइड से आना, एफरेंट से घुसना, एफरेंट से निकलना, ये सब छोटी छोटी बातें हैं लिखनी है वहां पर। नेक्स्ट आता है फंक्शन ऑफ लिम्फ नोड। तो फंक्शन ऑफ लिम्फ नोड क्या है बता दो फटाफट। इम्यूनिटी और ब्लड का फिल्टर, खेल खत्म, ठीक है ना। सॉरी, लिम्फ का फिल्टर करना है ना, लिम्फ को फिल्टर, ब्लड को नहीं, लिम्फ को फिल्टर करना और इम्यूनिटी है ना, B cell T cells provide करवाते हैं। तो इस तरीके से इसको याद रखना है। क्या बोल रहा है अभी, the lymph node is a secondary lymphoid organ, ठीक है, that functions primarily to filter the lymph. ये याद कर लेंगे, एक फंक्शन फिल्टर करता है किसको, लिम्फ को, एंड फाइट फॉरेन सब्सटेंस, ये दूसरा हो जाएगा। Filter lymph, fight foreign substance. To fight this infectious agent, lymph contain lymphocytes such as B and T cells. It contain B and T cells to fight foreign substance, तीसरा पॉइंट हो जाएगा। The B cells that are produced in the bone marrow are transported to the lymph node. जो बोन मैरो प्रोड्यूस होते हैं ये ले जा करके, बोन मैरो क्या है अपना प्राइमरी, ये क्या है सेकेंडरी, ये ले जा करके कहां पे transported to the lymph nodes and resides inside it. और फिर रिसाइड मतलब उसमें रहने लगते हैं, किसमें, लिम्फ नोड में। The B cells circulate in the targeted area. B cells जो टारगेट एरिया होते हैं वहां पे घूमते रहते हैं, सर्कुलेट करते रहते हैं, एंड स्टिमुलेट इम्यून रिस्पॉन्स, और इम्यून रिस्पॉन्स को स्टिमुलेट करते हैं, एंड प्रोड्यूसिंग एंटीबॉडी, और साथ साथ में एंटीबॉडी बनाती हैं। If they find any infectious agent, तो जो एंटीबॉडी बनाने का काम करती है, इसीलिए वहां पे जर्मिनल सेंटर आ जाता है। Antigens are chemical substance. Antigen क्या होता है सबको पता है, केमिकल सब्सटेंस होता है that are found in bacteria cell wall, जो बैक्टीरिया के सेल वॉल में पाया जाता है।
Antigen presenting cells such as dendritic cell, मैंने बताया था डेंड्राइटिक सेल्स होते हैं, हेल्पिंग सेल होते हैं। Take up this antigen, in antigen को ले जाकर के present it to the T cells, T cell के सामने रख देते हैं। If the T cells have an appropriate receptor, अगर उस टी सेल के पास रिसेप्टर्स हैं, दे गेट एक्टिवेटेड, वो एक्टिवेट हो जाएंगे एंड प्रोड्यूस एंटीबॉडीज। और क्या बनाना शुरू कर देंगे, एंटीबॉडी बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो अल्टीमेटली काम क्या है, फिल्टर का और फॉरेन सब्सटेंस से बचाने का। तीन चार पॉइंट यहां से तोड़ तोड़ के अपने बना सकते हो अलग अलग, ठीक है, जिससे कि एक फंक्शन में हम तीन पॉइंट ये हैं, चार से पांच पॉइंट लिख सके। क्लियर है बातें? तो ये था हमारा लेक्चर और ये था हमारा चैप्टर, ठीक है ना, दोनों ही खत्म होते हैं, ठीक है। पढ़ रहे हो कि नहीं पढ़ रहे हो, तरीके मैं बताता हूं, उसको फॉलो कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, करते रहना। तुम लोगों का रिस्पॉन्स में कमेंट्स आते हैं, मैं देखता हूं, ठीक है ना, उससे काफी ज्यादा खुशी मिलती है मेरे को कि काफी ज्यादा बच्चों को फायदा हो रहा है मेरे इन वीडियो से, ठीक है ना। और काफी ज्यादा बच्चे कॉल भी करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। बहुत से बच्चों के बहुत सारे डाउट्स होते हैं, है ना, मेरे को कॉल करते हैं तो बड़ा मजा आता है। कुछ बच्चों के मतलब छोटी छोटी प्रॉब्लम्स होती हैं तो सॉल्व कर देता हूँ उनको मैं, ठीक है। तो बेटा देखो, पढ़ते रहना है, d pharma बिल्कुल भी टफ नहीं है, थोड़ा सा कायदे से पढ़ोगे। मेरे सारे लेक्चर पढ़े हुए हैं। देखो मैं तुम लोगों को एक चीज बताऊं, मैं कोई भी लेक्चर है ना, कोई भी लेक्चर है उसका नाम लिखो आगे, जैसे मान लो, आ, D pharma syllabus mind nurture, ठीक है ना, कोई भी चीज है, मैं जैसे कि दिखाता हूं तुम लोगों को, जैसे मान लो सिलेबस लिखना है तुम्हें d pharm सिलेबस, आगे लिखो Mind Nurture. कोई भी चीज है उसके आगे Mind Nurture लिखो। अगर वो चीज मेरी अवेलेबल है, एग्जाम कैसे अटेंड करें, पढ़ना कैसे है, ऐसी कोई भी चीज जो पूछते, बच्चा बहुत सा पूछता है सर इसको वीडियो बना दो, इसको वीडियो बना दो, बहुत सारी वीडियोस मेरी पड़ी हुई हैं। जो चीज आप जानना चाहते हो, प्रिपरेशन कैसे करनी है, प्रीवियस ईयर पेपर क्या है, previous year paper mind nurture लिख दो, मेरा वो लेक्चर निकल के सामने आ जाता है, ठीक है ना। तो कोई भी टॉपिक है उस टॉपिक को लिख करके हिंदी में लिखो, इंग्लिश में लिखो, फिर आगे Mind Nurture लिख दो, तो मेरा अगर उसके ऊपर टॉपिक बना हुआ है तो निकल आएगा, ठीक है ना। ज्यादातर मैंने मैक्सिमम टॉपिक्स कवर करने की कोशिश की है जो बच्चों की बेसिक बेसिक प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है ना। अब उसके बाद, ठीक है ना, करना क्या हो तो सबको पता ही है, रिवीजन करना है, ठीक है ना, और पढ़ते रहना है, ठीक है ना। एक और चीज, इस हर वीडियो में डिस्क्रिप्शन में क्या रहता है, नोट्स का लिंक रहता है, जिसका फायदा उठाएं, ठीक है ना, प्रॉपर तैयारी करें और ऐप का यूज करना है तो ऐप का यूज करें। All the best.